चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है impact of tech layoffs on freshers. यानी आप जो भी जितने भी टेक में ले ऑफ सुन रहे हैं, टेक कंपनीज जितना भी ले ऑफ कर रही है, उसकी वजह से फ्रेशर पर क्या इम्पैक्ट आएगा। मतलब एक फ्रेशर है जो अपना करियर स्टार्ट करना चाहता है IT में, उसके ऊपर क्या इम्पैक्ट है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि ये layoffs होते क्यों हैं, मतलब इसका कारण क्या है, ये इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये इनके मुख्य कारण क्या है। तो आइए जानते हैं। सबसे पहला कारण है फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज। कंपनी एक फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी की दौर से गुजर रही है, उनके प्रॉफिट्स जो है कम हो गए हैं और उनकी कॉस्ट बढ़ चुकी है। तो इसलिए उनको अपनी कॉस्ट कम करने के लिए ये जो है जॉब्स कट करने पड़ते हैं। आ, उनको ये देखना पड़ता है कि प्रॉफिट्स कैसे बढ़ेगा और कॉस्ट कम कैसे होगी। ठीक है, तो एक पहला कारण हुआ। दूसरा कारण हुआ रिस्ट्रक्चरिंग। कंपनीज जो है अपने ऑपरेशंस को या अपनी प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन करना चाहते हैं और वो अपना फोकस चेंज करना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो कुछ पुरानी चीज़ें कर रहे थे उनको बंद करके कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर फोकस बढ़ाना चाहते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जो पुरानी चीज़ें उन्होंने चालू करी थी उसको बंद करने में जो भी उन्होंने लोग लगाए थे तो उन्हें उनको कट करना पड़ता है और नए स्किल के लोग उनको चाहिए रहते हैं। तो ये एक दोस्तों एक रीस्ट्रक्चरिंग होता है। इसका कारण ये होता है कि मार्केट में कोई नई चीज़ आ गई है या नया कोई टेक्नोलॉजी आ गया है, उस हिसाब से आ, आ, कंपनी को जो है रिस्ट्रक्चर करना पड़ता है। सो तीसरा कारण है दोस्तों कोई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है जिसकी वजह से कंपनी जो है कुछ प्रोसेसेस को ऑटोमेट कर रही है या इफ़िशिएंट सिस्टम्स लगा रही है, जिसकी वजह से जो लोग वहाँ पे काम कर रहे थे वो लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ रही, इसलिए वहाँ पे जॉब कट हो रहा है। यानी कि आपने एक सिंपल वर्ड सुना होगा ऑटोमेशन, जिसकी वजह से क्या होता है कि ऑटोमेट हो जाते हैं काफ़ी सारे प्रोसेस, तो वहाँ पे जो लोग लगे होते हैं उनकी आवश्यकता नहीं होती है। चौथा कारण है दोस्तों मार्केट में चेंजेस हो रहे हैं। आप देख रहे हो कि किस तरीके से मार्केट में डिमांड सप्लाई होता है, उसी हिसाब से चीज़ें बिकती है। आपने देखा था पेंडेमिक के द्वारा किस तरीके से जो है सप्लाई डिमांड जो है घट गई थी और सप्लाई काफ़ी ज़्यादा हो गया था। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केट में काफ़ी चीज़ें कम ज़्यादा होते रहती है, उसी हिसाब से जो है डिमांड सप्लाई का गेम है। उसके बाद में आता है जैसे कि आपने पेंडेमिक में देखा था किस तरीके से काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ को इम्पैक्ट हुआ और वो बंद हो गई पेंडेमिक के दौरान, इसलिए वहाँ पे जॉब कट आया। तो यहाँ पर भी दोस्तों सेम सिचुएशन है। अभी आप देख रहे हो कि वॉर चल रहा है रशिया यूक्रेन का, तो उसकी वजह से भी बहुत सारी चीज़ों में कटौती आ गई है। इसके डिमांड जो है इंक्रीज नहीं हो पा रही है, रिसेशन में चला गया है इकोनॉमी। तो दोस्तों ये बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से ये जॉब कट्स होते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों एज ए fresher मुझे क्या करना चाहिए। तो मैं आपको एक ही एडवाइस दूंगा कि एज ए fresher आप जो करियर में अपना जो जो करियर आप बनाना चाहते हैं उस पर ज़्यादा फोकस करिए। ये सब चीज़ें चलती रहेंगी दोस्तों। जैसा कि आप शेयर मार्केट में देखते हैं कि किस तरीके से प्राइस बढ़ता है फिर घट जाता है उसी शेयर का, तो ये क्यों होता है? Because of supply demand game. तो यहाँ पर भी दोस्तों उसी प्रकार से है, जो स्किल्स जो है डिमांड में रहते हैं, यदि वो है टेक्नोलॉजी यदि डिमांड में है तो वो स्किल्स डिमांड में रहेंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से पूरा साइकिल चलता है। तो हमें एज ए fresher डरने की आवश्यकता नहीं है। हमें हमारा जो गोल है हमने सेट किया है, यदि हमें IT company में आना है तो हम जो कर रहे हैं उसे करते रहना चाहिए और नई नई चीज़ें सीखते रहनी चाहिए। तो एज ए fresher मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा इम्पैक्ट आया होगा। आज भी स्किल्ड लोगों की बहुत ज़रूरत है IT में। यदि आप स्किल्ड लोग ढूंढने जाओ तो वो नहीं मिलते हैं दोस्तों। तो आपको अपने आप को स्किल्ड बनाना है, स्किल्ड वर्कफोर्स में आपको आना है। ये जो जॉब कट्स होते हैं इसमें उन्हीं को निकाला जाता है दोस्तों जो जो परफॉर्म नहीं करते होते हैं या जो आगे जिनकी डिमांड नहीं आने वाली होती है, या मतलब ऐसा ही कुछ होता है दोस्तों। यदि आप अपने स्किल्स अच्छे कर लेते हैं और जो नई टेक्नोलॉजी है उस पर फोकस रखते हैं, और एज ए fresher आपकी कोई कॉस्ट भी ज़्यादा होती नहीं है कि कंपनी को इतना सोचना पड़े कि हाँ मुझे ये, तो freshers को जो है काफ़ी मतलब इतना प्रेशर नहीं होता। लेकिन आ, ये देखना पड़ता है कि मैं जो सीख रहा हूँ उसे उसकी उसकी डिमांड है या नहीं है। तो दोस्तों आपको भी इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। तो इन शॉर्ट मैं यही बोलना चाहूँगा कि एज ए fresher आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना जो है सीख रहे हैं सीखिए। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करूंगा। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, इसके ऊपर कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। See you in the next video.